सूरत में गत तारीख 18 जनवरी के दिन सूरत के अडाजन विस्तार में मंदिर में दर्शन करने के लिए जा रहे 80 वर्षीय वृद्ध को मोपेड सवार विद्यार्थियों ने अपनी चपेट में लिया। उसके बाद विद्यार्थी वहां से फरार हो गए थे। वृद्ध को गंभीर चोटें पहुंचने से उसे निजी अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। सूरत के अडाजन विस्तार में स्थित सन बंगलोज में नवनीत लाल नटवर लाल आरीवाला उम्र 80 साल अपने परिवार के साथ रहते थे। उनका पुत्र अतुल पीपल्स बैंक में अधिकारी हैं। वृद्ध नवनीत लाल रोज सुबह शाम उनके घर के समीप स्थित गंगेश्वर महादेव मंदिर में दर्शन करने जाते थे। उसी दौरान गत तारीख 18 जनवरी के दिन सुबह अपने घर से वे मंदिर में दर्शन करने के लिए पैदल जा रहे थे। उसी दौरान आरोग्यम अस्पताल के समीप कुछ मोपेड सवार विद्यार्थियों ने तेज रफ्तार से आकर वृद्ध को टक्कर मारी और मोपेड की चपेट में लिया। उसके बाद दोनों विद्यार्थी वहां से फरार हो गए। राहदारियों ने वृद्ध को निजी अस्पताल में भर्ती करवाया, जहां पर उनका सीटी स्कैन कराने पर पता चला कि उन्हें दिमाग में अंदरूनी और गहरी चोटें पहुंची हैं, जिसको लेकर उनका ऑपरेशन भी किया गया था। उसी दौरान उनके बेभान अवस्था में पहुंचने से उन्हें आईसीयू में भी शिफ्ट किया गया था और अल्प उपचार के दौरान उनकी मौत हो गई। रिपोर्ट बाय परवीन पठान, SAMACHar INDIA NEWS, सूरत।